जो खुद को अपडेट कर रहा है, वही ज़िंदा है। पहला सिद्धांत, अगर आप खुद को अपडेट नहीं कर रहे हैं तो आप डाउनग्रेड हो रहे हैं। यदि कोई भी यह सोचता है कि आज से दस साल पहले वह जितना जानता था, उसके पास जो हुनर था, जो सोच थी, वही आज भी पर्याप्त है तो वह गलत सोचता है। नई सोच, नए तरीकों और नई तकनीकों के बीच आप कब मिसफिट हो जाएँगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। अचानक एक दिन लगेगा मानो आप पूरी तरह से अप्रासंगिक हो गए हैं। यदि कोई व्यापारी यह सोचता है कि आज से दो साल पहले मेरा जितना टर्नओवर था, आज भी मैं उतना टर्नओवर कर रहा हूँ और मैं अपनी जगह पर कायम हूँ, तो वह गलत है। क्योंकि भले ही उस व्यक्ति का टर्नओवर वही हो, लेकिन दुनिया काफी आगे निकल चुकी है और तुलनात्मक रूप से वह पीछे रह गया है। इसलिए अगर आप माता-पिता हैं तो आपको अपने बच्चों के लालन पालन के लिए अपग्रेड होना पड़ेगा। राजनेताओं को अपने देश को चलाने के लिए अपग्रेड होना पड़ेगा। बिजनेसमैन को व्यापार के नए तरीकों को अपनाने के लिए अपडेट होना पड़ेगा। यदि आप बैंकर हैं तो बदलते बैंकिंग परिदृश्य से अपडेट रहना होगा। दूसरा सिद्धांत, हर ताले की एक चाबी है और हर चाबी की एक कीमत। जिस तरह से दुनिया में कोई भी ताला बिना चाबी के नहीं बनता, ठीक उसी तरह कोई भी समस्या बिना समाधान के नहीं होती। सार यह है कि हर ताले की एक चाबी जरूर है, अर्थात दुनिया में हर समस्या का कोई न कोई समाधान है ही। किसी समस्या का समाधान धन है, किसी का मेहनत है, किसी का जुनून है, किसी का कुछ सीखना है, किसी का समाधान विनम्रता है तो किसी का माफी। हो सकता है किसी समस्या का समाधान आपके आसपास ही मिल जाए तो किसी के लिए बाहर जाना पड़े। तीसरा सिद्धांत, महत्वपूर्ण यह नहीं कि आप कितने सफल हुए हैं, महत्वपूर्ण यह है कि आप उतने सफल हुए हैं या नहीं जितनी आप में योग्यता है। हो सकता है कि आपने अपने परिवार के सदस्यों, मित्रों और समाज की तुलना में ज़्यादा सफलता हासिल कर ली हो। इस वजह से आप अपने कंफर्ट जोन में आ गए हों। वह सफलता व्यावसायिक, सामाजिक, राजनीतिक या किसी भी क्षेत्र की हो सकती है। आप ईमानदारी से एक प्रश्न खुद से कीजिए, क्या आप उतने सफल हुए हैं जितनी आपके अंदर योग्यता है? क्या आप अपना सौ प्रतिशत झोंक रहे हैं? क्या आपका जीवन अनुशासित है? क्या आपके सारे निर्णय एक दिशा में होते हैं? क्या आप हर एक मिनट को सावधानीपूर्वक उपयोग करते हैं? क्या आप अपना जीवन फोकस के साथ बिता रहे हैं? क्या आपने अभी तक अपनी पूरी प्रतिभा का उपयोग किया है? यदि आपको लगता है कि आपने अपनी पूरी क्षमता या शक्ति नहीं लगाई और उसके बावजूद आप खास जगह पर पहुँच गए हैं, तो सोचिए कि यदि आप बिना किसी बहानेबाजी के पूरी ताकत लगा दें तो कहाँ पहुँच सकते हैं। मैं जब खुद से ये सवाल पूछता हूँ तो जवाब मिलता है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है, अभी तो अपनी क्षमता का आधा भी उपयोग नहीं किया है। अभी रुकने का नहीं, गति बढ़ाने का और अपनी छोटी सी सोच एवं दुनिया को बड़ी करने का वक्त है।